अब्बू का सबसे अच्छा वाला साफा था जब पहनते थे तो नूट अपकता था उंके चेहरे से अबू धादी ने कहा था कि आप मेरे लिए विरासत में सावालग जवाब छोड़ कर गायो लेकिन इन चीजों में अपने जवाब रूनों कैसे अबूस्त अफ्जल था या लुड़ खाफ। इतो लुड़ दोनुष कांट तर दूसका है इसकामतल बगू कं दूसका रसतापताता यह नक्षा तो अधा है इस अधूरे नक्षे से इंद रच मैं धूंडू गा कैसे? हाँ नहीं अधा नक्षा तो तो क्या बता बाकी का रस्ते मैं खुर धूंड लू? यही सहर है गा, हली कल सुभा मैं आकेला इंद रच डूंडने चाहूंगा प्रष्दके परहेवार को प्रते लग्व this video विद्दकर विए पर्म वेपार आते ही अजया वेपार ये जो रिए वेश्ब ग्वेजर वेश्दकर प्रण प्रते वने वेश्ब यहां से आगे का रास्ता तो नक्षे में भी नहीं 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 है मैं अपनी मंजिल को कैसे डूँगा अब दूब आप ही कुछ कीजिया जब मैं छोटा था आपके कंदों पर बैठ के रास्ता देखता था आप तो जादू करो ना अपने कोई जादू कीजिये ना रास्ता दिखा दीजे कुछ ऐसा जादू कीजिये कि मेरी सारी मुश्किले झाल कर दूद दूदोंदू कैसे आणया आपकें झाल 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 आपने तो जादो कर दिया, अब्बू यहां सायदे का रास्ता में खुड धूगूँगा शुक्री आपको शुक्री आपको शुक्री आपको अबसे अब्बू रास्ता तो आपने दिखा दिया लेकिन वो गरीबी वाली बात पर ज़रा गॉरसा नहीं है शब्राखर अब्दी चले मिया समय आया भाई जा आप यही क्या है? जी मैं तो यहीं कहाँ लेकिन आप लोग नहीं विराने में डेर क्यों डाला है? कौन है आप लोग और कहां से है है? भाई जान हम हिंदुस्तानी सौधागर है, कारोबार के सिलसिले में हम देश विदेश जाते रहते हैं, वापस अपने वतन हिंदुस्तान जा रहे थे, पर पता चला कि उन चालिस चोरों की दैशत की वज़े से आगे का रास्ता बन कर दिया है, वो रास्ता कब खोलेगा यह तो नहीं पता, लेकिन इस समय हमारे पास रहने के लिए जगा नहीं है, आप लोग हिंदुस्तान से हैं, जी, वहां से तो मेरा दोस्त भी है, बड़ा गहरन आता है मेरा जगा से, जब भी हिंदुस्तान के बारे में सोचता हूँ तो मेरी आखों में रोश्नी चमक जाती है बाई जान, आपे काम कीजिए, जब तक आपके वतन जाने के रास्ते नहीं खुलते हैं, आप लोग सब मेरे साथ, मेरे काहों परवास चलिए, और ऐसे भी, चालिस चोरू की दहशत में इतने वीराने में डेरा डालना, हैसरे से खाली नहीं है, आप सोच क्या रहे हैं, हाँ, अरे सुनो, चलो सामान बंदो, चलना है, चलो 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 जल्दी, शुक्रिया, हैसान के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, अली भाई, इसमें हैसान की क्या बात है, आप लोग महमान है हमारे, चुल दोस्तों, बिलकुल, और भाई हिंदुस्तान में सब ठीक ना, हाँ, सब ठीक, सब ठीक है, तो आप लोग के चहरे ऐसे उत्रे हुए क्यों है, हरे हमारी खातिरदारी कुछ खास पसंद नहीं आ रही क्या आपको, नहीं, ऐसी बात नहीं है, वो दर असल हिंदुस्तान में कल सबसे बड़ा त्योहर दिवाली मनाया जा रहा है, कल दिवाल पठा के फोड़ कर आतिशवाजी करता है, एक दूसरे को गले लगाते हैं, लोग मिठाया खिलाते हैं, किन हम ये सब नहीं कर पाएंगे अली भाई, हम दिवाली नहीं मना पाएंगे, जिन रात एक करके हमने पैसे कमाए कि इस बार तिहार पर हम जाकर के घरवालों के अगर आप लोग हिंदुस्तान ने जा सकते तो क्या हुआ, हिंदुस्तान अब परवाज आएगा, हम परवाज में दिवाली बनाएंगे ठीक हिंदुस्तान की तरह, और ये सारा इंतिजाम हम करेंगे, क्यों दोस्तों, कुल, कुल, कुसरो हर जगा अलान करा दो, कि इस बा परवाज में हम दिवाली बनाएंगे ठीक हिंदुस्तान की तरह, हम बठा के पोड़ के आतिश बाजी करेंगे, अपने घरों को सजाएंगे, और परवाज में ठीक हिंदुस्तान की तरह रोश्न ही रोश्न होगी अली भाई, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपने जो हमारे ली किया, शायदी कोई किसी के लिए करता होगा, आप देखेगा, आपके इस नेक काम के लिए, दुनिया आपकी मिसाल देगी एक दे, दिवाली मुबारक हो आपको, दिवाली मुबारक हो, कि शोर, दिवाल अजय वुड़ोरे पारोे खव दोओ में अषिय जबागा का मैं ע리ंगी जिब को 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 ब अब घ Saysoki आने है तो भॉल जहाँ जाल नफी, तुम्हारी तरके कमाल की थी, कमबल चूर, हमारी कमबल चुराई नहीं पाया अधे कमबल चूरो, नफी के होते हैं यहां से कोई कुछ नहीं चुरा सकता इसका मदलब कि उस रात मचीना आपाने हमारे कमबल नहीं चुराये थे वाबा अपा के लिए नरम पढ़ ड़ रहे थे और हम सक्त हो रहे थे हम अखा होना चोर सा मचलिय। गल्ती हो गई हमसे बाबा कहते हैं कि ज़ा गंखी का ऐसास होता है तब पौरे माफी मांगने ची तब एक किन हम उनसे माफी मांगेंगे भी कैसे फूल जिससे मांजातें बड़े बड़े नाम कूल अर्मजीना आपा तो आरे किसमें ले लिया मेरा कंबल रात बर थंड में अकड़कर कुल्फी बन गई मेरी इसका मतलब कंबल जोर अभी में धर में है अजीज अजीज medidas अजीज अगर आपका कंबल मेने लिया होता तो मुझे ठन étape जानता हूं कि तुम्हीने मेरा कंबल लिया था हमने अपने कंबल तो अपने पैरों से बांध रखे थे इसलिए कोई उने लेनी जा सका लेकिन भाबी और भाईजान की कंबल किसने ले लिये इसका मतलब कि इन्होंने भाबी और भाईजान का कंबल नहीं लिया उनका कंबल किसने लिया वह या भाईजान वदे को पेस्तर के नीचे तोनों कंबल तुबार इसका मतलब हमारा शक सही था मर्जी न आपा ही कंबल चोर है भीवज़ा अफसूस करके सुबा सुबा अज दिन खराब कर लिया तेकिन लफी अकर आपाने कंबल चोर होता तो लेकर ना सोती नीचे क्यों रखती जमीन को ठंसे बचाने के लिए नई अपनी चोरी चुपाने कर रहे लेकिन जब कोई कोच चोरी करता है तो उसको चुपा कर रखता है ना इन्होंने तो सामने ही रख दिया जब कर रखता है जब कर रखता है जब कर रखता है जब करवागे उसने आपका हुई ऐलेसी आपका हुई अलेसी आपको यह वासके स्योरी है लग्टेम रजुना पाकु पुटिने पकार लिया और भूह में पकार लिया काबुल का तक्त मेरा है चालिज चोरों की फोज है मेने पाद हम आपसे तक्त छीन के रहें रहें चोड़ें के तक्ति हम नहीं चोड़ेंगे आपको खोड़ेंगे के रहें तक्ति होजा है पर लग्जी नामा आप आम में जाने दो आपकी चाद लेका आपकी कपर पे चश्न मराएंगे अफ थेज चोड़े तक्ति है यंदर तुनेष तो नहीं तो नहीं मुझके लिए, अबहें वरमें कोछिश करें। बशतल सिक्षा, बचारे कainsी। यंदे उतन एक शेठरे कि अमार देडिए, फिहके में कैसे हं चंकिध सएखा है। इन्ध खाइधियो हिदु कमरे औरon? मलजीना! श्ष्ष! मलजीना, आपा! मलजीना! आप आपा, चुड़ेगे के तरह लग रहे है वो? एचा लग रहे है? किछी बूतनी ने पकड़ लिया उसे? अज़े वो खुड़े पूतनी है, उसका कपती पगड़ेगा? नहीं बाबा हम सच कह रहे हैं मूँ पर पूरे बाल कुस्से से फूले हुए कार आखों में जलती हुई आग और अवास जैसे करेचता हुआ पाग अब हम यहाँ से लेते हैं बाग अब बंचरो अपना राग एक तो घर के भार चालिस चोरों ने कहड़ा रखा दूसरा घर के अंदर मरजीना और बच्चों ने दिन बादिन लेन की शयतानिया बढ़ती जा रही है अजार की बियाद होती है तुम लोग गुरुको मैं देख क्या तों क्या बहो से नाएं बाबा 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 इस तरह कौन सा बोच्पकरास पें? अच्छा वला तो सो रही है बाबा बस थोड़ी देर पहले ये भूट्डी जैसे हरकते कर रही थी बोया तुम करके बताम नासरा नहीं जोड़िंगे मम तुझे जिंदा नहीं जोड़िंगे हाँ बाबा और तुम और उन्होंने वह पुतला क्या हो पुतले को? किरात यहां था ये सब तुमारी शेतानी है और अलिफी तुम भी शेताना के साथ मिल गई तुमारी शेतानी हम पे बहुत भारी बड़ेगी कासिम भायजान को उकर पता चल गया मरजीनों को हमने कर पे चुपा रखा तो हम सब को कर से निकाल देगे लेकिन बाबा मसे हम बाहर काम से जा रहा हूँ और कोई मस्ती निकरेगा इमाद यह आपकी कितब है नहीं अपको पढ़ने चाप पढ़ लो नहीं नहीं हमें नहीं पढ़ने हमने तो यह पढ़ी हुई है हमने तो इसके दसों हिस्से पढ़े हुए बाबा जब आपको शेजादी का श्रमियाना बनाने के बाद वह अचारी दिनारी मिलेगी तब आप हमारी ले खिसाब पढ़ाने वाला मुवालिम रखवा देजेए तुमने इसके दसों हिस्से पढ़े नहीं? हाँ यह बात नुमारी दिल को छूपे मुतों माशालला कितनी समझदार हो वो तो हम बच्पन से हैं बस आपको आज बता चला है हर चीज में अबबल आते थे हम हमारी तालीम तो ऐसी है कि हम आपको भी पढ़ा सकते हैं मुझे नहीं मेरे बच्चों को तुमने माशालला तने अच्छे तालीम हासिल करी है हर चीज में अबबल आती है अगर तु मेरे बच्चों को पढ़ाओगी तो मैं तुम्हारी पूरी आदी दिनारी माफ बाबा, अपमर जीना आपको क्यों तकलीफ दे रहे, वो तुम्हारे महमान है ना, महमान से तोलजेना काम करवाते हैं लेकिन अगर महमान काम का हो, तो उससे पिछ सीखने का मौका नहीं छोड़ते हैं आई बात समझ मैं, क्यों मर दीना, पढ़ाओगी ना, मेरे बच्चा को नहीं, नहीं, ऐसा उस्ताद लाने के लिए नहीं बूला था हमारे सामने हमारा मकसद है, हम खुद नहीं जानते कितने दिन और यहां रोखेंगे लेकिन जब तक भी यह आया है, अब तक तो इन बच्चे को पढ़ा ही सकते हैं बाप के लिए मुश्किल होता है रोटे बच्चे को चुपकराना और आज अले की खुशी का कोई नहीं है ठिकाना खुशी की एक वज़ा और है, आज हम परवाज में अपने हिंदुस्तानी भाईयों के लिए रोश्नी का त्योहार माना रहे बोब, क्या नाम था उसका बोब दिवाली? हाँ, तुम इस तिवहर के बारे में जानती हो? हमने हिंदुस्तान की टिहास के किताब में दिवाली के बारे में पढ़ा है उसमें तो ये लिखाता कि हिंदुस्तान में युत्योहर बहुती जोश और जुनून के साथ मनाया जाता है और तो और दिवाली के मौके पर पूरी अवाम को चुटी दी जाती है अई वा, सीखो, बच्चो सीखो कुछ मरजीना, मैं तो कहता हूँ तुम बच्चो को आज से पढ़ाने शुल करा हूँ बाबा, आप भी आपसे कुछ सीखिये दिवाली के मौके पर चुटी रहती है ना इसलिए आज हम सब के चुटी होनी चाहिए ठीक है दिवाली के मौके पे तुम सब के चुटी लेकिन दिवाली के बाद पढ़ाई और कोई बहाने बादी नहीं के मरजीना का तो मुसीबट बंगे जारी है कुछ भी करके हम इनसे पीछा छोडाना होगा पच्ची तो पाची है मेरा दिल नहीं मानता मैंने घर में छे बच्चे देखें पांच बाहर गए है तो छटा बच्चा उनके कमरे में ही होगा